हमारा आज का टॉपिक है gross margin and gross profit margin ratio. इसको हम लोग किसी डेफिनेशंस के थ्रू नहीं समझेंगे, क्योंकि डेफिनेशंस हम लोग कितने दिन तक ही रिटेन करते हैं ये हम सभी जानते हैं। So now let us move to the example. मान लेते हैं कि हमें एक शॉप खोलना है और ये शॉप है सपोज स्नैक्स का। अब इसको प्रोड्यूस करने के लिए कुछ ना कुछ रॉ मटेरियल्स लगेगा, कुछ लेबर लगेंगे, आफ्टर that distribution के लिए कुछ कॉस्ट लगेगा। सो सपोज जो ये स्नैक्स है वो प्रोड्यूस हो गया है, तो हम लोग क्या करेंगे? सेल करेंगे ऑब्वियसली, इसलिए तो बनाया गया है। Now let us suppose जो सेल्स है वो हुआ है ऑफ ₹18,000 और जो COGS है हमारा, COGS का मतलब होता है जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, जैसे कि रॉ मटेरियल, लेबर, इसमें इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस एक्सक्लूड किया जाता है, जैसे कि distribution cost and all. So ये मान लेते हैं है हमारा 10,000। अब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसको हम लोग कहते हैं gross margin. यहाँ पे वो है ₹8,000। अब देखते हैं gross profit margin कैसे निकालते हैं। इसको निकालने के लिए हम लोग रेवेन्यू जो कि है सेल्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे COGS से और डिवाइड कर देंगे विथ रेवेन्यू इनटू 100।